यूट्टूब में जाकर सिटी नूज पलामु को सब्सक्राइब करे वो बेल आइटम को दबाकर परमंदल की ताजा ख़बर पाए सबसे पहले सबसे आगे राजमी ब्यावत भरसचार को लेकर वक्रन घोटाले के बिरोसरूप आमादमी पार्टी पलामु जिलाई काईने अज कछरी परिशे में आउजीत एक दिनी धरना कारेकरम के माध्यम से परदेश की भाजपनी सरकार की कारसैली पर जम कर प्रहार किया आमादमी पार्टी की नेताओं ने धरना कारेकरम को संबोदित करते भी कहा कि खरन कमपनियों ने राज को 40,000 करों रुपए का चूना लगाया इतनी बड़ी घपले बाजी सिस असर के पतादिकारियों और मंत्रियों के साठगाट के बिना संभव नहीं है जिसकी नयक जा सरोच नयाले की देखरेक में कराने की मांग भकताओने की ताकि भरचचार से घरी राज की मुख सची द्वारा CBI से मिले नोटिस का जवाब नहीं दिया जाना रगवर सरकार द्वारा भरचचारियों का खुलियाम सरक्षन परदान करना है जो कहीं से भी राजहित वजनहित में नहीं है आप निताओं ने आमादमी की और ध्यान नहीं देने का सरकार पर आरोप लगाया साती वर्तबान सरकार द्वारा सिक्चा और स्वास के नाम पर ठगे जाने के परती आमादमीयों को आगा भी किया कारकर मी कौसर की सुर बच्चन सुधिर कुमार, बबन ठाकर और सीतल सिंग चेरो सही दर्जनों की संख्या में आप नेताओं कार करताओं पस्थित रहे आज हमारे आमादमी पाटी के पुरे काज करताओं के साथ हमारे जारखन सरकार ने जो द्याप्त भरस्टा चारयों खनन खटाला 40,000 पर रुपईया का खुलासा हुआ है इसके खिलाप में हम लोग एक दिवसिय धर्णा परदसन का काज करम ते किया है और यह धर्णा काज करम के तहत हम इस मन से अहवान करते हैं कि जदी इस खनन खटाला पर रुप नहीं लगाया गया इसका जाच और दोसी को सजा नहीं दिया गया तो हम लोग आगे चल कर भुगर अंदुलन करेंगे और इसे राज अस्तर ये अंदुलन को बढ़ाने का काम करेंगे आमादी परड़ी प्लामू के एक काई में कछरी परिसर में धर्णा परदसन का आउजन किया गया है यह धर्णा हमारे परदेश काज समिती सन्यराम के देख्सता में हो रही है धर्णा का मुख्य उदेश है कि छारखन में भरटचार बहुत ही चरम सीमा पे चल रही है यह जो रगवर सरकार है भाजपा की सरकार है यह सिर्फ भरटचार ही कर रही है यह विकास के नाम पे खुद को अपना ताली वजाती है खुद को अपना गिनाती है सिर्फ पोस्टर वाजी करके ये सरकार अपने आपको बहुत ही पिकास का नाम दे रही है आज एक खनन घोटाला में 40,000 कड़ोर का खनन घोटाला हुआ है जिसके मुख्य सची राजबाला बर्मा है और ये रगुवर सरकार चुप चाप बैठी हुई है उसके खिलाब कोई करवाई नहीं कर रही है ये घोटाला में संलिप्ट खुद है आज बालु घाट निलामी को नाम कर आप देख रहे हैं कि पलामू से लेकर के पुरे जर्खन में बालु घाटों को निलामी करवा दिया गया है और उसको यहां से दूसरे राजियों में बेचा जा रहा है ये खनन विभाग में बहुत बड़ा घोटाला हो रहा है पहाडों को लीज किया जा रहा है पहाड से जो लीज कर रहे हैं वो अंगीनत पथर उठा के ले जा रहा है सरकार को चलान दे रहे हैं, नहीं दे रहे हैं, इसका कोई देखने वाला नहीं है, एक ही चलान पे दिन भर गाड़ियां जोहसों की माल को ढोते रह रही है, ये घोटाला बहुत बड़ा घोटाला है, इसकी जाच सिवियाई के माध्यम होना चाहिए, इसकी जाच अगर सरकार नहीं करवाएगी तो हम लोग का ये आंदोलन पुर्वत पुर्वर्तार रहेगा